नमस्कार, दोपहर समाचार में आपका स्वागत है। जम्मू-कश्मीर में विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण की अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन प्रक्रिया शुरू। गुजरात में बाढ़ के बाद राहत और बचाव अभियान जारी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल से बात की और केंद्र की ओर से हरसंभव सहायता का आश्वासन दिया। जम्मू-कश्मीर में अलग-अलग मुठभेड़ में तीन आतंकवादी मारे गए। राष्‍ट्रीय अन्‍वेषण अभिकरण ने विशाखापत्तनम जासूसी मामले में देशभर में तलाशी ली। केंद्र ने भारतीय कंपनियों द्वारा जी आई एफ टी- आई एफ एस सी में प्रतिभूतियों को सीधा सूचीबद्ध करने के लिए नियमों में संशोधन किया। और आज राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, सरकार युवाओं की खेलों में भागीदारी के लिए प्रतिबद्ध है। दोपहर समाचार के साथ मैं कनकलता। निर्वाचन आयोग ने जम्मू-कश्मीर में विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण की अधिसूचना जारी कर दी है। इसके साथ ही नामांकन पत्र भरने का काम शुरू हो गया है। नामांकन पत्र भरने की अंतिम तिथि पांच सितंबर है। अगले दिन नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। नाम वापस लेने की अंतिम तिथि नौ सितंबर है। मतदान पच्चीस सितंबर को होगा। इस चरण में छह जिलों की छब्बीस विधानसभा सीटों पर मतदान कराया जाएगा। ये जिले हैं गांदरबल, श्रीनगर, बडगाम, राजौरी, पुंछ और रियासी। सभी चरणों की सीटों के परिणाम चार अक्टूबर को घोषित किए जाएंगे। जम्मूकश्मीरविधानसभाचुनाव के पहले चरण के लिए कल 24 निर्वाचन क्षेत्रों में नामांकन पत्रों की जांच की गई। दो सौ उन्यासी नामांकनों में से 244 नामांकन वैध पाए गए। 18 सितंबर को होने वाले पहले चरण के चुनाव में पांच लाख छियासठ हजार युवाओं सहित तेईस लाख सत्ताईस हजार से अधिक मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे। और ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
केंद्र शासित प्रदेश जम्मू-कश्मीर में 18 सितंबर को होने वाले पहले चरण के मतदान के 24 विधानसभा क्षेत्रों के लिए 244 उम्मीदवारों के नामांकन वैध पाए गए हैं, जबकि 35 उम्मीदवारों के नामांकन पत्र अवैध पाए गए। चुनाव अधिसूचना के अनुसार उम्मीदवार कल 30 अगस्त 3 बजे से पहले संबंधित रिटर्निंग अधिकारियों के कार्यालय में अपना नामांकन वापस ले सकते हैं। इस बीच निर्वाचन आयोग ने 25 सितंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए छह जिलों गांदरबल, बडगाम, श्रीनगर, पुंछ, राजौरी और रियासी में 26 विधानसभा क्षेत्रों के लिए आज राजपत्र अधिसूचना जारी की है। नामांकन पत्र 5 सितंबर तक भरे जा सकेंगे, जबकि नामांकन की जांच 6 सितंबर को और नामांकन वापस लेने की आखिरी तारीख 9 सितंबर को रखी गई है। आकाशवाणी समाचार के लिए श्रीनगर से मैं सुनील कौल।
जम्मू-कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में नियंत्रण रेखा पर घुसपैठ रोधी अभियानों के अंतर्गत दो अलग अलग मुठभेड़ में तीन आतंकवादी मारे गए। भारतीय सेना की चिनार कोर के अनुसार एक मुठभेड़ माछिल सेक्टर में और दूसरी तंगधार सेक्टर में हुई। जम्मू-कश्मीर पुलिस के महानिदेशक आर आर स्वैन ने आकाशवाणी समाचार को बताया कि तंगधार सेक्टर में एक आतंकवादी मारा गया और दो आतंकवादी माछिल सेक्टर में मारे गए हैं।
ये ऑपरेशन लाइन ऑफ कंट्रोल पे है। ये दो जगह अलग अलग जगह पे कुपवाड़ा जिले के सीमावर्ती इलाका है। यहाँ पे पुलिस की इंटेलिजेंस इनपुट थी। दो अलग अलग जगह पे साइमल्टेनियस इन्फिल्ट्रेशन होंगे, एक करना सेक्टर में और एक मछेल सेक्टर में। तो आर्मी के साथ मिलकर पुलिस ने एक ज्वाइंट एम्बुश ले किया था। इसमें शाम को मूवमेंट नोटिस करी गई और एक मुठभेड़ हुआ और इसमें एक जगह पे मछेल सेक्टर में दो आतंकी मारे गए हैं और करना सेक्टर में एक डेड बॉडी देखने को मिल रहा है। अभी ये सर्च ऑपरेशन जारी है।
कल रात राजौरी जिले के लाठी गांव में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच एक और मुठभेड़ शुरू हो गई, जब सैनिकों ने आतंकवादी गतिविधि के संदेह में घेराबंदी और तलाशी अभियान शुरू किया। इलाके में दो से तीन आतंकवादी छिपे हुए हैं और घेराबंदी तथा तलाशी अभियान तेज करने के लिए अतिरिक्त बलों को इलाके में भेजा गया है। अधिकारियों ने कहा है कि खराब मौसम के कारण ऑपरेशन में बाधा आई है और मौसम में सुधार के बाद भी कार्रवाई जारी रहेगी। जम्मू-कश्मीर के राजौरी जिले में कल रात सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ शुरू हुई। सुरक्षा बलों ने आतंकवादी गतिविधि के संदेह में इलाके में घेराबंदी और तलाशी अभियान शुरू किया था। घेराबंदी और तलाशी अभियान को तेज करने के लिए अतिरिक्त बलों को क्षेत्र में भेजा गया है। इस बीच सुरक्षा बलों ने तलाशी अभियान के दौरान पुंछ जिले में दाची टॉप शिंद्रा इलाके के जंगल में एक ठिकाने पर छापा मारकर छह हथगोले बरामद किए हैं। राष्‍ट्रीय अन्‍वेषण अभिकरण NIA ने पाकिस्तान की साजिश वाले विशाखापत्तनम जासूसी कांड में बड़ी कार्रवाई करते हुए कल देश भर में विभिन्न ठिकानों पर तलाशी ली। NIA के अनुसार गुजरात, कर्नाटक, केरल, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार और हरियाणा में 16 ठिकानों पर व्यापक तलाशी की गई। ये सभी ठिकाने उन संदिग्ध लोगों से जुड़े हैं जिन्होंने भारत में जासूसी गतिविधियों के लिए पाकिस्तान से पैसा लिया था। ये समाचार हमारी वेबसाइट www.newsonair.gov.in और हमारे NEWS ON AIR app पर भी उपलब्ध हैं।
डॉक्टर साहब, हम अपने बच्चे को दस्त से कैसे बचाएं?
रक्षा, रोकथाम और उपचार के साथ बच्चे को छह महीने तक सिर्फ माँ का दूध पिलाएं। खाना पकाने से पहले और शौचालय या मल साफ करने के बाद हाथ साबुन से धोएं।
और दस्त हो जाने पर?
हर दस्त के बाद बच्चे को ओआरएस का घोल पिलाएं और चौदह दिन तक जिंक की गोली दें।
समझ गई डॉक्टर साहब।
क्या?
रक्षा, रोकथाम और उपचार।
हम्म। <laughs>
अधिक जानकारी के लिए आशा दीदी से संपर्क करें। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जनहित में जारी।
दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है। वित्त मंत्रालय ने प्रतिभूति अनुबंध विनियमन नियम उन्नीस सौ छप्पन में संशोधन किया है, जिससे सार्वजनिक क्षेत्र की भारतीय कंपनियां अपने प्रतिभूतियों को अंतर्राष्ट्रीय शेयर बाजारों जी आई एफ टी- आई एफ एस सी में सीधे सूचीबद्ध करा सकेंगी। वित्त मंत्रालय के अनुसार नए संशोधन से भारतीय स्टार्टअप और उभरती कंपनियों को वैश्विक पूंजी जुटाने में मदद मिलेगी। साथ ही भारतीय कंपनियां अन्य बाजारों में अपनी उपस्थिति दर्ज करा सकेंगी। मंत्रालय ने कल इस बारे में गजट अधिसूचना जारी की। सरकार ने संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी को स्वैच्छिक आधार पर उम्मीदवारों की पहचान प्रमाणित करने के लिए आधार आधारित सत्यापन की अनुमति दे दी है। पंजीकरण के समय और परीक्षाओं तथा भर्ती के विभिन्न चरणों के दौरान ये सत्यापन किया जा सकता है। ये निर्णय पूजा खेड़कर की अंतरिम उम्मीदवारी को रद्द करने और फर्जी पहचान दिखाकर सिविल सेवा परीक्षा में निर्धारित संख्या से अधिक प्रयास करने के लिए उन्हें भविष्य की सभी परीक्षाओं से वंचित करने के बाद आया है। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री कीर्तिवर्धन सिंह ने आज नई दिल्ली में एसोचैम पर्यावरण और कार्बन सम्मेलन का उद्घाटन किया। सम्मेलन का विषय 2070 तक कार्बन उत्सर्जन का स्तर शून्य करने के तंत्र का विकास है। सम्मेलन को संबोधित करते हुए श्री सिंह ने कहा कि जलवायु और पर्यावरण परिवर्तन अब एक वैश्विक मुद्दा है, लेकिन सरकार देश को इसके प्रभाव से बचाने के लिए कई कदम उठा रही है। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने हेमंत सोरेन सरकार में मंत्री पद और झारखंड मुक्ति मोर्चा के सभी पदों से त्याग पत्र दे दिया है। पार्टी अध्यक्ष शिबू सोरेन को लिखे पत्र में उन्होंने कहा कि पार्टी की कार्यशैली और नीतियों ने उन्हें पार्टी छोड़ने के लिए मजबूर किया। चंपई सोरेन कल भाजपा की सदस्यता ग्रहण करेंगे। उन्होंने झारखंड विधानसभा की सरायकेला सीट से भी त्यागपत्र दे दिया है। श्री सोरेन ने कहा कि भाजपा में शामिल होने का उनका निर्णय झारखंड के लोगों के हित में है। गुजरात में मध्य और दक्षिणी क्षेत्रों में बारिश काफी कम हो गई है, लेकिन सौराष्ट्र और कच्छ क्षेत्रों में हल्की से मध्यम बारिश हो रही है। बाढ़ प्रभावित जिलों में राहत और बचाव कार्य जोरों पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल से फोन पर बात की और बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में राहत कार्यों का जायजा लिया। उन्होंने राज्य प्रशासन को जनजीवन बहाल करने के लिए बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में स्वच्छता और सार्वजनिक स्वास्थ्य कार्यों में तेजी लाने का निर्देश दिया।
प्रधानमंत्री ने केंद्र की ओर से हरसंभव सहायता का आश्वासन भी दिया। हमारे संवाददाता ने खबर दी है कि स्वच्छता कार्य के लिए लगभग 35 स्वास्थ्य टीमों को बाढ़ प्रभावित जिलों में पांच दिन के लिए भेजा गया है।
कच्छ और सौराष्ट्र क्षेत्र के देवभूमि द्वारका, पोरबंदर और राजकोट जैसे जिलों को छोड़कर राज्य के अधिकांश हिस्सों में बारिश की तीव्रता में काफी कमी आई है। हालांकि वडोदरा शहर के अकोटा इलाके के कई हिस्से अभी भी पानी में डूबे हुए हैं और राहत कार्य जोरों पर चल रहा है। इस बीच राज्य के स्वास्थ्य विभाग द्वारा वडोदरा, मोरबी, पोरबंदर जैसे भारी बारिश से प्रभावित जिलों में सफाई और जल जनित और मच्छर जनित बीमारियों से बचने के लिए जरूरी कार्यवाही करने के लिए पाँच दिनों के लिए कुल 35 मेडिकल टीमें भेजी गई है। अपर्णा खून, आकाशवाणी समाचार, अहमदाबाद।
बिहार में बाढ़ की स्थिति गंभीर बनी हुई है। गंगा, गंडक, कोसी और महानदी सहित प्रमुख नदियां कई स्थानों पर खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। खगड़िया, भागलपुर, कटिहार के कुछ नए क्षेत्र बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। एक रिपोर्ट।
कोसी नदी के जलस्तर में बढ़ोतरी के कारण सहरसा जिले के नौहट्टा प्रखंड में सैकड़ों घर बाढ़ में डूब गए हैं। बड़ी संख्या में इन क्षेत्रों में लोगों को ऊंचे स्थानों पर शरण लेनी पड़ी है। खगड़िया जिले में गोगरी, परबत्ता, मानसी और चौथम प्रखंड बाढ़ से सबसे अधिक प्रभावित हुए हैं। जिले में बाढ़ के प्रभाव के कारण नवासी स्कूलों को पाँच सितंबर तक बंद कर दिया गया है। धर्मेंद्र कुमार राय, आकाशवाणी समाचार, पटना।
एक अंतर मंत्रालय केंद्रीय दल ने त्रिपुरा के चार जिलों में बाढ़ के प्रकोप का आकलन शुरू कर दिया है। केंद्रीय जल आयोग के निदेशक महेश कुमार के नेतृत्व में इस दल ने गोमती जिले का दौरा किया और प्रभावित क्षेत्रों का निरीक्षण किया। अपर जिलाधिकारी बिनॉय भूषण दास के अनुसार गोमती जिले को एक हजार एक सौ करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। भारतीय मौसम विभाग ने सौराष्ट्र और कच्छ में आज मूसलाधार वर्षा होने का पूर्वानुमान व्यक्त किया है। मौसम एजेंसी ने कहा है कि अगले सात दिन के दौरान कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में तेज वर्षा का अनुमान है। इस बीच दिल्ली के विभिन्न भागों और आसपास के विभिन्न इलाकों में कल रात और आज सुबह तक मध्यम से तेज वर्षा हुई। इस बारिश के कारण विभिन्न इलाकों में जलभराव से यातायात बाधित रहा। पश्चिम नेपाल में लगातार वर्षा से हुए भूस्खलन के कारण संफे बागर मर्तड़ी रोड पर बाधा उत्पन्न हुई है। इस वर्ष 10 जून से विभिन्न भागों में मानसून की वर्षा के कारण बाढ़ और भूस्खलन जैसे विभिन्न आपदाओं में कुल 210 लोगों की मौत हुई है। आज दोपहर बाद तक बाढ़ के कारण 480 मकान जलमग्न हो गए। बाढ़ में नौ सौ बहत्तर पशुओं की भी मौत हुई है। ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं।
ये आकाशवाणी है। आज राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जा रहा है। ये दिवस महान हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन पर 29 अगस्त को हर वर्ष मनाया जाता है। इस अवसर पर युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने सभी नागरिकों को कम से कम एक घंटा खेल को समर्पित करने का आह्वान किया है। उन्होंने कहा कि स्वस्थ नागरिक स्वस्थ समाज का निर्माण करता है। श्री मांडविया ने सभी नागरिकों से आज राष्ट्रव्यापी उत्सव में भागीदारी करने का आग्रह किया।
मेजर ध्यानचंद की जन्म जयंती को हम राष्ट्रीय खेल दिन के रूप में मना रहे हैं। स्वस्थ नागरिक स्वस्थ समाज का निर्माण करता है और स्वस्थ समाज समृद्ध राष्ट्र का निर्माण करता है। 2047 में विकसित भारत बनाने के लिए देश के हर नागरिक स्वस्थ रहे, उसके लिए हर नागरिक फिट रहना आवश्यक है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय खेल दिवस पर शुभकामनाएं दी हैं। उन्होंने कहा है कि देश हॉकी के खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद को आज श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहा है। श्री मोदी ने कहा कि सरकार खेलों को समर्थन देने के लिए प्रतिबद्ध है और युवाओं की खेलों में भागीदारी और प्रतिभा प्रदर्शन के लिए पूर्ण सहयोग दे रही है।
स्पोर्ट्स सिर्फ मेडल जीतने का नहीं बल्कि दिलों को जीतने का माध्यम है। स्पोर्ट्स सबका है, सबके लिए है। स्पोर्ट्स सिर्फ चैंपियंस ही तैयार नहीं करता बल्कि पीस, प्रोग्रेस और वेलनेस को भी प्रमोट करता है।
अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने खेल दिवस के अवसर पर कहा कि उनकी सरकार राज्य में प्राथमिकता के साथ खेलों को बढ़ावा दे रही है। पैरालंपिक खेलों का कल फ्रांस की राजधानी पेरिस में शानदार उद्घाटन हुआ। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने पेरिस में एक रंगारंग समारोह के दौरान खेलों की शुरुआत की घोषणा की। और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री कृपया से फिर से सुन लें। जम्मू-कश्मीर में विधानसभाचुनाव के दूसरे चरण की अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन प्रक्रिया शुरू। गुजरात में बाढ़ के बाद राहत और बचाव अभियान जारी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल से बात की और केंद्र की ओर से हरसंभव सहायता का आश्वासन दिया। जम्मू-कश्मीर में अलग-अलग मुठभेड़ में तीन आतंकवादी मारे गए। राष्‍ट्रीय अन्‍वेषण अभिकरण ने विशाखापत्तनम जासूसी मामले में देशभर में तलाशी ली। केंद्र ने भारतीय कंपनियों द्वारा जी आई एफ टी- आई एफ एस सी में प्रतिभूतियों को सीधा सूचीबद्ध करने के लिए नियमों में संशोधन किया और आज राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जा रहा है। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।